Hello and welcome back to our channel. तो फ्रेंड्स, आज का hairstyle और भी ज़्यादा इजी है हमेशा से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए मैंने एक पोनी बना ली, फिर मैंने एक बड़ा वाला रबर बैंड इंसर्ट किया है और इसमें से मैंने देखिए फर्स्ट टाइम पूरा हेयर निकाला, सेकंड टाइम मैंने इस तरह से थोड़ा सा हेयर निकाल के फैला के छोड़ दिया है। अब जितना भी एक्स्ट्रा हेयर है उसको हम साइड में करके अच्छे से कोम करके मैनेज कर लेंगे और उसके बाद जो ऊपर रबर बैंड लगाया है उसके ऊपर कुछ इस तरह से ला करके हाइड करेंगे। अब यहाँ पे इसको टक इन करने के लिए मैं सिंपल वाले यूपिन्स का यूज़ नहीं कर रही हूँ, यहाँ पे डेकोरेटिव मेरे पास यूपिन्स है तो मैं उसका यूज़ कर रही हूँ, फ्लावर्स वाले। इस तरह से मैंने कर लिया और एक्स्ट्रा जितना हेयर है उसको दूसरे साइड ला के टाइटली ट्विस्ट करके इस तरह से देखिए जहाँ पे भी एंड आता है ना वहाँ पे अंदर इंसर्ट करेंगे और एक पिनअप कर लेंगे तो हमारा हेयर सिक्योर हो जाएगा। तो एक इस तरह से आप रख सकते हो। और दूसरा इसमें देखिए इस नीचे के हेयर को हम नीचे की साइड पुश करके दबा के रखेंगे और अंदर की साइड से हम इसमें कुछ पिंस लगा लेंगे तो इसका जो लुक है ना वो बहुत ही ज़्यादा प्रेटी निकल के आएगा। देखिए आप इस तरह से मैंने नीचे की साइड से पिन लगाई, आप इसके अंदर के साइड से भी लगा सकते हो, जैसा भी आपको ईजी पड़े। अब देखिए दूसरे साइड का जो हेयर है उसको हमने ऊपर के साइड उठाया है और यहाँ पे फिर वही मैं फ्लावर वाली पिन का यूज़ कर रही हूँ। सेम इसी तरह से हम इस तरह भी बालों को थोड़ा सा फैलाएंगे और इस तरह की पिन लगा करके बन को टाइट कर लेंगे। अब आप देख सकते हो यहाँ पे कितना ब्यूटीफुल इजी सा बन बन के रेडी हो गया है। आप इसको चाहो तो और भी डेकोरेट कर सकते हो, डेली वेयर में भी आप यूज़ कर सकते हो, पार्टी वगैरह में भी यूज़ करते हो, साड़ी के साथ लहंगे के साथ बहुत ही सुपर्ब लगता है। I hope ज़रूर पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो सब्सक्राइब करना। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।